दोस्तों नमस्कार, मैं हूं सुरभि। Kangana रनावत बॉलीवुड की एक ऐसी एक्ट्रेस जिसने सबसे पहले सुशांत सिंह को न्याय दिलाने के लिए अपनी आवाज उठाई। लोगों ने सोचा होगा कि उसके लिए कौन बोलेगा, क्योंकि अब तक सारे चुप हैं। जिसने सुशांत मामले में मुंबई पुलिस की जांच पर पहली बार सवाल उठाए, चुप्पी तोड़ी और आगे आई, बेबाकी से बोली, बात की। लेकिन उसके साथ जो हुआ उसे देखने के बाद बॉलीवुड का कोई भी बड़ा स्टार सामने नहीं आया। किसी ने अपनी राय देना तक उचित नहीं समझा। यहाँ तक कि Kangana ने महाराष्ट्र सरकार से भी भिड़ गई वो लड़की। जी हाँ, वो शेरनी है। संजय राउत के सवालों के जवाब देने में भी बिल्कुल नहीं डरी Kangana रनावत। लेकिन Kangana रनावत के साथ जो भी हुआ उस पर बॉलीवुड के दिग्गज कलाकार, दिग्गज लोग, जानी मानी हस्तियां, चाहे वो Aamir खान हो, Shahrukh खान हो, Salman खान हो, अमिताभ बच्चन हो, हर कोई चुप है, खामोश है, मौन है। आखिर क्यों? Kangana रनावत इस समय शिवसेना के साथ हुए विवादों को लेकर भी चर्चा में है। उनके घर को, ऑफिस को बुरी तरह तोड़ दिया गया। दो करोड़ का लॉस हुआ Kangana रनावत को। हालांकि उन्होंने कोर्ट में अपनी अपील दे दी है, लेकिन इस मामले पर किसी भी बड़े स्टार ने अब तक कोई चुप्पी नहीं तोड़ी है। किसी ने कोई रिएक्शन तक नहीं दिया है। क्या वे भी मुंबई सरकार से डरते हैं? जी हाँ, ये वही Kangana है जो सुशांत सिंह को न्याय दिलाने के लिए बॉलीवुड की और राजनीति की बड़ी बड़ी हस्तियों से भिड़ जा रही है, महाराष्ट्र सरकार से पंगा ले रही है। उसी Kangana के लिए बॉलीवुड का कोई भी साथी उठकर एक आवाज तक नहीं दे रहा है। Kangana मामले पर सबने चुप्पी साधी हुई है। अगर बात करें खान तिकड़ी की, तो वो भी Kangana के मामले में मौन धारण किए हुए हैं। Kangana का ऑफिस तोड़ दिया गया, उन्हें अपशब्द कहे गए, Kangana के साथ इतनी बुरी तरीके से व्यवहार किया गया, उसके बावजूद भी बॉलीवुड के ये दिग्गज तिकड़ी कुछ नहीं बोली। Salman, Shahrukh और Aamir में से किसी ने कोई भी राय नहीं दी, कुछ भी नहीं कहा। ऐसे में तो यही लगता है कि या तो ये महाराष्ट्र सरकार से पंगा नहीं लेना चाहते या फिर इन्हें Kangana से डर लगता है। दरअसल सुशांत सिंह को लेकर तीनों ही खान ट्रोल हो चुके हैं। लोगों ने भी यही सवाल किया कि आखिर इन तीनों ने अपनी कोई राय, अपनी कोई व्यू या फिर अपनी कोई पॉइंट्स क्यों नहीं रखे सुशांत सिंह को लेकर। दोस्तों, अब देखना ये है कि कब तक ये तीनों खान अपना मुंह खोलते हैं। और सच बात तो ये है कि इन तीनों खान में से किसी ने भी सुशांत के लिए सी बी आई जांच की मांग की बात भी नहीं की थी। दोस्तों, इस पर आपकी क्या राय है, कमेंट में जरूर बताएं।